नमस्कार दोस्तों, मैं शुभम स्वागत करता हूं हमारे और आपके YouTube channel online process में। दोस्तों आपको मालूम होगा कि पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना मोस्ट इम्पॉर्टेंट हो गया है। यह क्यों मोस्ट इम्पॉर्टेंट हुआ है इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में मैंने आपको इन्फॉर्म किया था। इस वीडियो में मैं आपको थोड़ा सा गाइड कर देता हूं। अगर दोस्तों आप ग्रामीण एरिया से हैं, आप या फिर कहीं शहरी एरिया से भी हैं, ज़्यादातर मैं आपको फोकस करूँगा ग्रामीण एरिया की। अगर आप ग्रामीण एरिया से हैं तो दोस्तों यहाँ पर आपका बैंक अकाउंट खुला होगा किसी भी बैंक में, किसी भी ब्रांच में, तो चाहे वो स्टेट बैंक का हो या पंजाब का हो, कोटक का हो या फिर ये एच डी एफ सी का हो, किसी भी बैंक में हो, उसमें दोस्तों बैंक अकाउंट ओपन करवाते वक्त आपसे वहाँ पर आपका पैन नंबर मांगा गया था। अगर दोस्तों आप पैन नंबर दिए हैं तो आपका बैंक अकाउंट में अगर पेमेंट है तो वो पेमेंट आपका होल्ड होने वाला है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर यहाँ पर दोस्तों आपको इनकम टैक्स के तरफ से एक गाइडलाइन निकाला गया था कि आपका आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक होना ज़रूरी है। यानी दोस्तों अगर आपके पास पैन कार्ड है तो आधार कार्ड से पैन कार्ड को लिंक करना इंपॉर्टेंट है। इस कंडीशन में अगर आप आधार कार्ड से पैन कार्ड लिंक नहीं करते हैं तो आपका पैन कार्ड रद्द कर दिया जाएगा और आप जो बैंक अकाउंट में पैन कार्ड दिए हैं उसके वजह से अगर वो रद्द होता है तो आपका बैंक अकाउंट होल्ड हो जाता है। ये दोस्तों यहाँ पर बैंक का प्रॉब्लम हुआ। अब बाय the way आप दोस्तों कहीं पर भी इंश्योरेंस के लिए पेमेंट कर रहे हो, चाहे दोस्तों एल आई सी हो, सहारा हो या फिर कोई सा भी एक ऐसा हो जिसमें आप सालाना या फिर मंथली इंश्योरेंस पे करते हो, क्योंकि दोस्तों इंश्योरेंस जब एक्टिव होता है उस टाइम यहाँ पर आपसे पैन नंबर मांगा जाता है। अगर आपका पैन नंबर आधार कार्ड से लिंक नहीं होता है तो आपका पैन कार्ड रद्द हो जाएगा और साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर आपका पैन कार्ड रद्द होगा तो आप समझ जाइए कि आपका यहाँ पर एल आई सी या फिर जो भी आप प्रीमियम पे करते हैं वो आपका होल्ड हो जाएगा। अब दोस्तों ये तो दोस्तों ये दो प्रॉब्लम हुआ। अब by the way PAN card अगर रद्द हो जाता है तो उस कंडीशन में क्या होगा? आप बोलेंगे कि मैं नया पैन कार्ड अप्लाई कर लूँगा। जी हाँ दोस्तों, आप नया पैन कार्ड अप्लाई कर सकते हैं, बट दोस्तों उसमें जो पैन नंबर होता है वो पैन नंबर आपका डिफरेंट हो जाएगा। अगर पैन नंबर डिफरेंट हो जाएगा तो पहले आपका बैंक अकाउंट और दोस्तों यहाँ पर पहले आपका बैंक अकाउंट और ये जो ये होता है, जैसे बैंक यहाँ पर हुआ और बैंक में यहाँ पर और यहाँ पर एलआईसी आपने पेमेंट किया तो बैंक में आपका पहले का ओल्ड का पैन नंबर होगा और यहाँ पर एलआईसी में भी ओल्ड का पैन नंबर, और अभी आप जो नया पैन कार्ड बनाएंगे तब नया पैन कार्ड का नया पैन नंबर आएगा और ओल्ड एलआईसी वाले में भी यहाँ पर नया पैन कार्ड का नंबर आपको देना पड़ेगा। तो अब पहले से दोस्तों अगर आपका पैन नंबर यहाँ पर दिया हुआ है तो ये बैंक आपका पैन कार्ड दूसरा एक्सेप्ट नहीं करेगा। एलआईसी में भी सेम कंडीशन वही है, अगर आपका पहले से आपका पैन नंबर दिया हुआ है तो आपका दोबारा यहाँ पर एलआईसी में पैन नंबर एक्सेप्ट नहीं करेगा। यहाँ पर दोस्तों आपका ये पेमेंट दोनों होल्ड हो जाएगा। तो इसी प्रॉब्लम को फेस करते हुए मैं यहाँ पर आपको बताऊंगा कि आपको आधार कार्ड से पैन कार्ड को लिंक करना मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
अब इस वीडियो में मैं दोस्तों यहाँ पर आपको क्लियर करने वाला दो तरीका मैं यहाँ पर ऐसा खोजने की कोशिश किया हूँ जिसके माध्यम से आप पैन कार्ड को आधार कार्ड फ्री में लिंक कर सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपका इनकम टैक्स की तरफ से इसके लिए चार्जेस लगाया गया। पहले ये फ्री ऑफ कॉस्ट हो रहा था, फिर इसमें पाँच सौ रुपया का जुर्माना यहाँ पर लगाया गया कि आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपया दे करके आप यहाँ पर अपना पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर सकते हैं। ये दो मंथ के लिए यहाँ पर चला हुआ था। उसके बाद दोस्तों अभी यहाँ पर एक हज़ार रुपया यहाँ पर पेनल्टी हो गया है। अगर आप यहाँ पर अभी पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक करना चाहते हैं तो एक हज़ार रुपया का चालान यहाँ पर करना पड़ेगा। बट मैं दोस्तों यहाँ पर दो ऐसा तरीका यहाँ पर फाइंड करने की कोशिश किया हूँ जिसके माध्यम से आप फ्री में यहाँ पर पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक कर, करने की यहाँ पर कोशिश मैंने किया हूँ, तो ताकि यहाँ पर आप भी फ्री में कर सके। जिसमें क्या दोस्तों पहला तरीका बहुत सारे लोगों के माइंड में आ भी गया होगा, बट दोस्तों जो ये जो दूसरा तरीका है ये बहुत कम लोगों के माइंड में आया होगा। ये दोनों तरीका के बारे में जानने के लिए आप इस वीडियो को अंत तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और अभी तक आपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक किया है या नहीं किया है, आप मुझे वीडियो के नीचे कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। और एक तो दोस्तों यहाँ पर और गाइडलाइन की, आप यहाँ पर सोच रहे होंगे कि हमारा पैन कार्ड आधार कार्ड से पहले से लिंक है, तो ये दोस्तों आपकी भूल है। पहले आप जाकर के उसका स्टेटस चेक कीजिए कि हमारा पैन कार्ड आधार कार्ड से लिंक है या नहीं। अगर बाय the way link नहीं रहता है, आपका 31 मार्च पार होता है, तो आपका वो पैन कार्ड रद्द हो जाएगा और आप इसी भ्रम में रहेंगे कि हमारा पैन कार्ड आधार कार्ड से पहले से लिंक था। तो ऐसा नहीं करना है, आपको सबसे पहले लिंक का स्टेटस चेक करना है। चलिए यहाँ पर दोस्तों दोनों तरीके के बारे में यहाँ पर आपको बताने की कोशिश करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों पहला तरीका है पैन करेक्शन। बहुत सारे लोगों का ये माइंड में आया होगा कि हम यहाँ पर पैन कार्ड करेक्शन करके हम यहाँ पर अपना लिंक करा सकते हैं, बट दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं है। क्योंकि दोस्तों यहाँ पर बहुत सारे लोग यह भी सोच रहे होंगे कि क्योंकि पैन कार्ड करेक्शन करने के लिए हमें आधार कार्ड देना बहुत ही ज़रूरी है। बाय the way दोस्तों हम अगर साइट पर जाते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सारा डिटेल फिलअप करने के बाद हमसे यहाँ पर आधार नंबर पूछा जाता है। साथ ही साथ दोस्तों हमें कुछ भी करेक्शन भी करना हो तो उसमें दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड का कॉपी हमें अटैच करना होता है। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोग यही करके सोच रहे होंगे कि हम एक हज़ार का पेनल्टी से बचे बच के यहाँ पर हम अपना करेक्शन करके ही हम अपना यहाँ पर आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करा लें। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है। आपको यहाँ पर जैसे ही आप करेक्शन फॉर्म फिलअप करते हैं, जो भी चीज़ के लिए करेक्शन आप करते हैं, फॉर एग्जांपल आप डेट ऑफ बर्थ या फिर नाम के लिए अगर आप करेक्शन करते हैं तो आपका यहाँ पर करेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा, बट आपका आधार कार्ड पैन कार्ड से लिंक नहीं हो पाएगा। आप स्टेटस चेक करिएगा तो वही आपका यहाँ पर स्टेटस बताएगा कि हमारा आधार कार्ड पैन कार्ड से लिंक नहीं है। यह दोस्तों यहाँ पर पहला तरीका है। ये बहुत सारे लोगों के माइंड में आया होगा, बहुत सारे लोग एक्सपेरिमेंट भी किए होंगे, बट वो फेल हो गया होगा।
यही मेरे मेरे माइंड में भी ये चीज़ आया हुआ था, तो दोस्तों मैंने भी यहाँ पर ट्राई किया, साथ ही साथ मैं इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कॉल भी किया, कॉल करके भी पता किया, तो दोस्तों उसमें भी यह उन्होंने मना कर दिया। उन्होंने बोला कि अगर आप पैन करेक्शन करते हैं तो आपका पैन कार्ड करेक्शन हो जाएगा, बट आपका लिंक नहीं हो पाएगा, आपका लिंक फेल ही बताएगा। आपको लिंक करने के लिए आपको एक हज़ार का पेनल्टी यहाँ पर देना पड़ेगा। बट मैंने दोस्तों सोचा ये तो एक फेल हो गया, बट मैंने सोचा कि दूसरा तरीका कोई फाइंड किया जाए, दूसरा तरीका क्या है क्या है। तो मैं यहाँ पर बहुत ज़्यादा सोचने के बाद मैं एक और नतीजे पर पहुँचा कि ये भी एक चीज़ हो सकता है। बट दोस्तों यहाँ पर इसमें थोड़ा सा रिस्क है। रिस्क क्या है चलिए मैं यहाँ पर एक्सप्लेन करता हूँ, उसके बाद आप बताइएगा कि हाँ इसमें रिस्क है या फिर नहीं, ये करना सेफ है या नहीं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों दूसरा ट्रिक यह मेरे दिमाग में आया कि क्यों ना हम, क्योंकि मेरे पास एक पैन कार्ड पहले से अवेलेबल है जिसमें आधार कार्ड हमारा लिंक नहीं है मेरे पैन कार्ड में, तो क्यों ना मैं यहाँ पर एक नया पैन कार्ड बनाऊं जिसमें हम आधार कार्ड के बेस पर हम पैन कार्ड को अप्लाई करें। दोस्तों थोड़ा सा समझिएगा, मेरे पास पहले से पैन कार्ड है। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, मेरे पास एक पहले से पैन कार्ड है जिसमें यहाँ पर आधार कार्ड लिंक नहीं है। जी हाँ दोस्तों, मेरे पास आधार कार्ड लिंक नहीं है। मैं एक नया पैन कार्ड बनाऊंगा जिसमें आधार कार्ड के माध्यम से मैं यहाँ पर पैन कार्ड बनाऊंगा। यहाँ पर पैन कार्ड मेरा बन जाएगा, क्योंकि दोस्तों हमारा आधार कार्ड पहले में लिंक नहीं है, तो हमारा यहाँ पर दूसरा पैन कार्ड आधार कार्ड के बेस पर बन जाएगा। अब मेरे पास यहाँ पर दो पैन कार्ड हो गया, पहला ओल्ड पैन कार्ड, दूसरा new PAN card. Old PAN card हमारा बैंक, एलआईसी, ये सब सारे जगह यहाँ पर मेरा दिया हुआ है। बट मैंने यहाँ पर एक नया पैन कार्ड जनरेट कर लिया, तो यहाँ पर दोस्तों ये मुझे मैंने कहीं पर भी नहीं दिया, और ये पैन कार्ड अगर मैं दूंगा दूसरे जगह पर तो मेरे साथ प्रॉब्लम होगी। तो अब मैं दोस्तों यहाँ पर ये सोच रहा हूँ कि यहाँ पर ये जो मेरा न्यू पैन कार्ड बना हुआ है उसे मैं यहाँ पर सिलेंडर करूँ, क्योंकि दोस्तों आपको मालूम होगा कि अगर आपके पास दो पैन कार्ड है तो आप एक पैन कार्ड को सिलेंडर कर सकते हैं। उस कंडीशन में दोस्तों यहाँ पर जब मैं सिलेंडर करूंगा उस टाइम यहाँ पर मैं यहाँ पर एक रीजन दूंगा कि मैं यहाँ पर क्यों सिलेंडर करता हूँ कर रहा हूँ। मैं रीजन यह दूंगा कि मेरा पैन कार्ड पहले से बना हुआ था, मैंने ध्यान नहीं दिया और मैंने आधार कार्ड के माध्यम से यहाँ पर पैन कार्ड को यहाँ पर बना दिया। तो मैं यहाँ पर नया वाला पैन कार्ड को यहाँ पर मैं यहाँ पर अपना रिजेक्ट सिलेंडर करना चाहता हूँ। उस कंडीशन में दोस्तों ये हो सकता है कि आपका यहाँ पर जो भी सिलेंडर करने के लिए दिया जाएगा उस टाइम आपका दोनों पैन कार्ड मेंशन रहेगा और आपका आधार कार्ड भी मेंशन रहेगा। तो नया वाला पैन कार्ड हट करके ये दोस्तों आपके ओल्ड वाले पैन कार्ड पर आधार कार्ड को मेंशन कर दिया जाएगा और वहां से नए वाले पैन कार्ड को यहाँ पर रिजेक्ट कर दिया जाएगा, ओल्ड वाला पैन कार्ड यहाँ पर मेंशन कर दिया जाएगा। ये दोस्तों यहाँ पर ट्रिक कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये काम कर सकता है या फिर नहीं, ये मैं आपसे पूछूंगा, क्योंकि दोस्तों मैंने यहाँ पर अभी एक्सप्लेन करके नहीं देखा है, मैंने यहाँ पर अभी यहाँ पर ट्राई करके नहीं देखा, क्योंकि दोस्तों इसमें रिस्क है। अगर बाय the way हम यहाँ पर पैन कार्ड को यहाँ पर अप्लाई कर देते हैं, पैन कार्ड हमारा अलॉट हो जाता है, तो हमारा यहाँ पर ओल्ड वाले पैन अगर वो सिलेंडर नहीं होता है तो ओल्ड वाला पैन में भी हमारा लिंक नहीं हो पाएगा। तो इसके वजह से मैं यहाँ पर आपसे सजेशन मांग रहा हूँ कि ये आप हमें बताइए कि ये करना यहाँ पर सही रहेगा या नहीं। क्योंकि दोस्तों ऐसा कोई भी अभी ऐसा ट्रिक नहीं है जिसके माध्यम से आप फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर आधार कार्ड पैन कार्ड को लिंक कर सके। अभी यहाँ पर दोस्तों आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करने के लिए आपको एक हज़ार का पेनल्टी देना ही पड़ेगा। कैसे यहाँ पर आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक करना है, इसके लिए अगर आप सेपरेट वीडियो चाहते हैं तो आप हमें कॉमेंट कीजिए। मात्र आप पांच मिनट के अंदर में अपने मोबाइल फोन से ही अपना आधार कार्ड को पैन कार्ड से लिंक कर सकते हैं। ए टू जेड चालान पे करना, लिंक कैसे करना है, सब सारी जानकारी हम वहां पर बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, अपने सारे फ्रेंड्स के साथ शेयर।